हेलो डियर स्टूडेंट्स तो आज की इस वीडियो में हम लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखते जाना है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे Hardware और Software को, क्योंकि इसको समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर में इन्हीं दोनों का यूज़ रहता है। Hardware के टाइप के बारे में जानेंगे और Software के टाइप के बारे में जानेंगे कि Hardware कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से Hardware होते हैं, Software क्या होता है और कितने प्रकार का Software होता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। तो हमारे कंप्यूटर सिस्टम को चलाने के लिए, कंप्यूटर को चलाने के लिए आपका मेन दो चीज़ होना चाहिए, एक Hardware और एक Software. और दोनों को ऑपरेट कौन करता है? यूज़र करता है। जो यूज़र बैठा रहता है दोनों को ऑपरेट करने का काम करता है। Hardware को ऑपरेट करता है, Software को भी ऑपरेट करता है। मतलब Software Hardware की सहायता से Software को चलाया जाता है। कौन? यूज़र। तो आप लोग समझ गए होंगे कंप्यूटर को चलाने के लिए मेन दो चीज़ें कर सकते होती है, क्या क्या है? Hardware और Software. तीन दोनों का होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूरी है। अगर इस वीडियो को आप लोग देख रहे हो तो इसका PDF नोट्स चाहिए। अगर PDF नोट्स आपको चाहते हैं तो इसी वीडियो को ध्यान से देखते जाना है। बीच में कहीं पे PDF का पासवर्ड मिलेगा और उस पासवर्ड अगर मिल जाता है आपको तो आप लोग PDF को डाउनलोड कर सकते हो। कैसे डाउनलोड करोगे? क्योंकि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PDF का लिंक दिया गया है। जैसे उस लिंक पे क्लिक करोगे तो PDF आपके जीमेल अकाउंट से मतलब गूगल ड्राइव में खुलेगा और उसमें पासवर्ड पूछेगा। तो इस वीडियो में दिया गया है उस पासवर्ड को लिखोगे तो इस PDF का आपको पूरा प्रेजेंटेशन का जो है PDF है ये बनाए हैं, ये आप लोगों तक मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग समझते हैं पहले Hardware के बारे में। Hardware क्या होता है? तो Hardware के बारे में समझते हैं Hardware क्या है। तो hardware all the physical part of computer system, मतलब कि कंप्यूटर के वो भौतिक पार्ट जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, टच कर सकते हैं और महसूस कर सकते हैं, ये वो क्या कहलाएगा आपका? Hardware कहलाएगा। कंप्यूटर के वे सभी भौतिक पार्ट जिसको हम फिजिकल तरीके से क्या कर सकते हैं, सीन मतलब देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, छू सकते हैं और फील्ड मतलब महसूस कर सकते हैं, वो क्या कहलाएगा हमारा? Hardware. कंप्यूटर की वे सभी भौतिक भाग जिसको हम लोग देख सकेंगे, छू सकेंगे, वो हमारा क्या कहलाएगा? Hardware कहलाएगा। जैसे कि आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, मॉनिटर हो गया, मदरबोर्ड हो गया, ये सब क्या कहलाएगा आपका? Hardware कहलाएगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे पूरा हमारा Hardware का पार्ट है। तो आप लोग समझ गए होंगे Hardware क्या होता है, कंप्यूटर के सभी भौतिक पार्ट जिसको हम लोग फिजिकल तरीके से देख सकते हैं, यही हमारा Hardware कहलाएगा। तो Hardware को दो भागों में बांटा गया है, पहला है इंटरनल Hardware और दूसरा एक्सटर्नल Hardware. तो अब हम लोग समझेंगे इंटरनल Hardware और एक्सटर्नल Hardware को। इंटरनल Hardware और एक्सटर्नल Hardware क्या होता है, तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं internal hardware. Internal hardware is inside the computer system and its called components, मतलब कि जो कंप्यूटर सिस्टम के अंदर में होते हैं उसको इंटरनल Hardware कहा जाता है। अब कंप्यूटर सिस्टम के अंदर का मतलब जो सीपीयू होता है, कैबिनेट के अंदर होता है, उसे ही इंटरनल Hardware बोला जाता है। जो वायर के थ्रू आपका वायर के थ्रू नहीं, जो आपका मदरबोर्ड में जो पार्ट्स रहता है, जैसे कि रैम हो गया आपका, रैम हो गया, एचडीडी हो गया, एसएसडी हो गया, जो सीपीयू के अंदर रहता है, RAM, ROM, motherboard, CPU, fan, driver, hard disk, SSD, SMPS, ये सब कहाँ पे रहता है, कैबिनेट के अंदर। तो वही है internal hardware inside the computer system, मतलब कंप्यूटर के इनसाइड में रहता है, जो आपको दिखाई नहीं देता, जो अंदर का पार्ट रहता है। तो आप लोग समझ गए इंटरनल हार्डवेयर का मतलब इनसाइड, कंप्यूटर के अंदर का पार्ट जो आपको दिखाई नहीं देगा, दिखाई देगा लेकिन इसको कैबिनेट को ओपन करने पर सीपीयू को उसके बॉक्स को खोलने पे दिखाई देगा, तो इनसाइड रहता है, मतलब सीपीयू के अंदर में। तो आप लोग समझ गए होंगे इंटरनल हार्डवेयर का मतलब जो कंप्यूटर सिस्टम के अंदर में रहेगा, आपका रैम रहेगा, सीपीयू फैन इस तरीके से लगा रहता है, ये भी अंदर रहता है, रैम लगा रहता है, रोम लगा रहता है, ये भी आपका इंटरनल। इसको एग्जांपल से हम लोग समझ ले रहे हैं। जैसे देख सकते हो ये हमारा सीपीयू है, ये सीपीयू, इसके अंदर में जितने भी पार्ट्स आएगा आपका, चाहे मदरबोर्ड हो गया, चाहे आपका सीडी और डीवीडी हो गया, चाहे आपका सीपीयू फैन हो गया, इसको बोला जाता है एसएमपीएस बोला जाता है, और साउंड कार्ड भी हो गया अंदर में लगा रहता है, यहाँ पे आपका रैम हो गया, आपका प्रोसेसर हो गया, जो सीपीयू बोलते हैं ना, तो सीपीयू ये बाहर के पार्ट्स को नहीं बोलते हैं सीपीयू, सीपीयू इसको कैबिनेट बोला जाता है बाहर के पार्ट्स को, जो अंदर में रहता है यहाँ पे छोटा सा चिप के समान, ये आपका देख सकते हो प्रोसेसर, यही हमारा सीपीयू है, यही प्रोसेस करने का काम करता है। यहाँ पे आपका लगा होता है ये जो सीपीयू होता है, ये जो सीपीयू है यहाँ पे लगा होता है, तो यही सीपीयू का कहला, यही सब क्या कहलाएगा, इंटरनल हार्डवेयर, जो अंदर का लगा रहता है, इस बॉक्स के अंदर रहता है, तो बाहर के पार्ट्स को कैबिनेट बोला जाता है। और ये हमारा छोटा सा चिप के समान होता है सीपीयू, लेकिन हम लोग इसी के अंदर रहते हैं इसलिए बाहर के पार्ट को सीपीयू बोल देते हैं, लेकिन एक्चुअल में अंदर में चिप के समान रहता है। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है। साउंड कार्ड, तो ये सब क्या है, इंटरनल हार्डवेयर जो सीपीयू के अंदर में होते हैं। देख सकते हो सीपीयू का इंटरनल हार्डवेयर हमारे इस तरीके से हमारा हार्ड सीपीयू के अंदर का पार्ट्स कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ये एस एम पी एस है, सीपीयू फैन है, फैन लगा रहता है सीपीयू को, क्योंकि प्रोसेस करने में थोड़ा सा प्रोसेस करना रहता है तो वो सीपीयू गर्म हो जाती है, इसलिए उसको ठंडा रखने के लिए, ठंडा बनाए रखने के लिए फैन लगाया जाता है सीपीयू के ऊपर में। रैम रोम कुछ चिप्स भी लगाया जाता है। तो ये मदरबोर्ड है पूरा, आपस में जो आप कीबोर्ड और माउस कनेक्ट करते हो इसी से कनेक्ट रहता है इस, इसके थ्रू यहाँ पे। तो आप लोग समझ गए होंगे इंटरनल हार्डवेयर। ये मदरबोर्ड का पार्ट है, मदरबोर्ड का सभी का यहाँ पे नाम दिया गया है, सभी कुछ इस पीडीएफ में आप लोगों को मिलने वाला है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो में ही पासवर्ड मिलेगा, फिर इसको आप लोग डाउनलोड करके अच्छा से और नोट्स बना सकते हो। एक्सटर्नल हार्डवेयर, एक्सटर्नल हार्डवेयर की क्या है, एक्सटर्नल हार्डवेयर का मतलब होता है जो अंदर का पार्ट होता है, इंटरनल का हार्डवेयर का जो अंदर का पार्ट होता है, इसी को कंपोनेंट्स बोला जाता है। जो अंदर का पार्ट हो, अंदर का पार्ट होगा ना, जैसे कि अंदर का पार्ट है हमारा कि रैम रोम, इसी को कंपोनेंट्स बोला जाता है। कंपोनेंट्स आप लोग समझ गए होंगे। कंपोनेंट्स का मतलब इनसाइड में जो आप एक्सटर्नल हार्डवेयर, एक्सटर्नल हार्डवेयर का मतलब होता है external hardware is connected outside the computer system through wire and is called peripherals. मतलब कि जो वायर के थ्रू कनेक्ट होता है उसको क्या बोला जाता है, पेरिफेरल बोला जाता है। तो एक्सटर्नल हार्डवेयर का मतलब जो बाहर के पार्ट में आपको दिखाई देता है वो आपका एक्सटर्नल हार्डवेयर कहलाएगा। जैसे प्रिंटर, माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, ये सब क्या कहलाएगा आपका एक्सटर्नल हार्डवेयर। माइक हो गया आपका, ये सब क्या है एक्सटर्नल, जो बाहर का पार्ट है जो आपको दिखाई देता है, जिसका यूज़ करते हो आप लोग। तो आप लोग समझ गए होंगे। और इसी को क्या बोला जाता है, जो वायर के थ्रू कनेक्ट रहता है उसी को पेरिफेरल बोला जाता है।
पेरीफेरल। और कंपोनेंट्स जो अंदर का पार्ट है, देख सकते हो हमारा क्या है, बेसिक कंप्यूटर का पार्ट है, ये सब क्या है, कंप्यूटर का एक्सटर्नल Hardware है। जो इस मशीन के अंदर अंदर में कुछ सामान होगा इंटरनल Hardware कहलाएगा। तो आप सब लोग समझ गए होंगे एक्सटर्नल Hardware क्या होता है, इंटरनल Hardware क्या होता है। ये अब हम लोग समझ लेते हैं computer ports hardware. Computer ports hardware का मतलब कि जो हम लोग सीपीयू लगाते हैं कंप्यूटर में, सीपीयू में जो है लगाते हैं हम लोग, कीबोर्ड लगाते हैं, माउस लगाते हैं, वो कहाँ पे लगता है, तो जो कीबोर्ड और माउस का ये है, इसको बोला जाता है पी एस पोर्ट। और एक होता है यूएसबी पोर्ट, जो अभी हम लोगों में लगा है वो क्या है, यूएसबी पोर्ट है। पहले पहले पी एस पोर्ट आता था इस तरीके से गोल गोल वाला लगाने के लिए, अब यूएसबी पोर्ट का यूज़ किया जा रहा है। इस यहाँ पे कीबोर्ड लगा सकते हैं यूएसबी पोर्ट में, यहाँ पे मॉनिटर का वायर रहता है, वीजीए केबल। तो ये भी हमारा क्या है, एक्सटर्नल Hardware है। एक्सटर्नल मतलब कि एक्सटर्नल Hardware कंप्यूटर का पोर्ट्स के बारे में बताया गया। जो हम लोग कीबोर्ड माउस लगता है तो इसी मदरबोर्ड से आपस में कनेक्टेड रहता है, इसी पोर्ट्स का यूज़ करके उसमें लगाया जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कंप्यूटर पोर्ट्स के बारे में। ये हमारा साटा है, साटा के अंदर है, ये आपका एच डी डी और एस एस डी के अंदर रहता है। तो आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग समझते हैं Software क्या होता है। तो Software का मतलब होता है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन और set of program are known as known as software. मतलब कि जो Software होता है क्या है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन का मतलब कि प्रोग्राम का समूह या निर्देश, प्रोग्राम के समूह या निर्देशों के समूह को इंस्ट्रक्शन मतलब कि निर्देश, और प्रोग्राम का मतलब तो आप लोग जानते ही हो। तो निर्देशों के समूह या प्रोग्राम के समूह को क्या बोलेंगे, Software बोलेंगे। अब Software क्या होता है, जैसे आप लोग यूज़ करते होगे Instagram, फेसबुक, आपका ये सब क्या है, Software का नाम है। जैसे कंप्यूटर की बात करें तो एम एस वर्ड हो गया आपका, एक्सेल हो गया, ये सब क्या है, Software का एग्जाम्पल है। तो Software भी कई प्रकार के होते हैं, निर्देशों के समूह या प्रोग्राम के समूह को Software कहेंगे। तो जो Software होता है थ्री टाइप का होता है। पहला होता है हमारा System Software, और दूसरा होता है Application Software, तीसरा होता है Utility Software. तीनों को अच्छा से और समझने वाले हैं हम लोग। तो System Software को समझते हैं। System Software क्या होता है, तो System Software को ऑपरेटिंग सिस्टम बोला जाता है। चाहे आप System Software बोलो या ऑपरेटिंग सिस्टम बोलो, दोनों एक ही है। तो System Software वे Software होता है जो सिस्टम को चलाने के लिए जरूरी होता है, उसको System Software कहलाते हैं। या ऐसे भी बोल सकते हैं इसको, जिस Software के जरिए सिस्टम को ऑपरेट किया जाता है वो क्या कहलाएगा, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब ऑपरेट करने का काम जो करेगा वो ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाएगा। सिस्टम को जो चलाने के लिए जरूरी होता है वो हमारा सिस्टम। जैसे आप हमारे कंप्यूटर सिस्टम को चलाना है तो उसके लिए कौन सा Software जरूरी होना है, तो उसके लिए कंप्यूटर को अगर चलाना है तो आपको विंडोज़ इंस्टॉल होना चाहिए उसमें, तभी वो आपका चल पाएगा। तो ये विंडोज़ हो गया। तो विंडोज़ का भी कई वर्जन आता है, कोई विंडोज़ सेवन के यूज़ करते हैं, कोई टेन का यूज़ करते हैं। अभी लेटेस्ट चल रहा है विंडो इलेवन, अभी ट्वेल्व नहीं आया है। तो विंडोज़ कंप्यूटर में बात करें तो विंडोज़ का यूज़ किया जाता है। और विस्ता ये भी कंप्यूटर का ही Software है, लिनक्स ये भी कंप्यूटर का ही ऑपरेटिंग सिस्टम है, मैक ये मैक यूज़र के लिए है, एम एस डोस ये भी कंप्यूटर में इंस्टॉल रहता है। हम लोग एम एस वर्ड को भी सीखेंगे आने वाले आने वाले आगे क्लास में एंड्रॉयड एंड्रॉयड किसका सॉफ्टवेयर है आप लोगों को बताना है। एंड्रॉयड जो है मोबाइल फ़ोन, जो हम लोग मोबाइल फ़ोन चलाते हैं उसको मोबाइल फ़ोन बोलते हैं, एंड्रॉयड फ़ोन बोलते हैं। जो टच स्क्रीन फ़ोन बोलते हैं मोबाइल फ़ोन, उसमें एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम डाला जा, डाला रहता है, तभी हम लोग उसका यूज़ कर पाते हैं। अगर एंड्रॉयड उसमें System Software नहीं डला रहता है, जैसे मैं यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे कंप्यूटर में माउस का मेरा पॉइंटर है जो दिखाई दे रहा है, इसमें एंड्रॉयड सिस्टम डला हुआ है तभी ये हमारा हो पा रहा है। अगर कंप्यूटर रहता तो ये जो क्या है, कंप्यूटर में विंडोज़ का यूज़ किया जाता है। और आईओएस का मतलब आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम, आईफोन के जैसे देख सकते हो आईफोन में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है, आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है। आईओएस का पूरा नाम आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम, तो आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें रहता है आईफोन में। तो आप लोग समझ गए होंगे क्या होता है System Software, जो सिस्टम को चलाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ज़रूरी होता है, वही हमारा System Software कहलाता है। जैसे कि विंडोज़ हो गया, कंप्यूटर की बात करें तो, मोबाइल में बात करें तो एंड्रॉयड हो गया, आईफोन में बात करें तो आईओएस हो गया। तो ये क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। और हम लोग समझते हैं विंडोज़ क्या है, तो विंडोज़ क्या है, विंडोज़ System Software है। विंडोज़ क्या है, एक System Software जो सिस्टम में इंस्टॉल रहता है। तो अलग अलग टाइप का विंडोज़ आता है, विंडोज़ सेवन हो गया आपका, विंडो एट हो गया, विंडो विस्ता हो गया। तो विंडोज़ का अलग अलग टाइप होता है। तो हम लोग जो नॉर्मली यूज़ कर रहे हैं विंडो इलेवन अभी लेटेस्ट वर्जन चल रहा है। तो System Software समझ गए, ये हमारा एम एस डोस है जो कि कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस होता है, जो कैरेक्टर के बेस पे काम करता है, जो एम एस डोस होता है आपका। तो आप लोग समझ गए होंगे। तो लेटेस्ट वर्जन अभी विंडो का कौन सा चल रहा है, विंडो इलेवन चल रहा है, अभी ट्वेल्व नहीं आया है। तो आप लोग समझ गए होंगे विंडो क्या है, ये भी समझ लेते हैं। विंडो क्या है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। विंडो क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो कि क्या है विंडोज़ का, जिसको IT का कौन से बनाया था, विंडोज़ को बनाया था माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने डेवलप किया था, डेवलप किया गया था। यह बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम, इसी का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, यूज़र फ्रेंडली है क्योंकि दुनिया में ज़्यादातर कंप्यूटर में माइक्रोसॉफ्ट विंडो का ही इस्तेमाल किया जाता है। इंटरफेस क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा आसान है, इसको कोई भी अगर बच्चे को भी थोड़ा बता दिया जाए ऐसे ऑपरेट करना है तो आसानी से ऑपरेट कर लेगा। तो विंडोज़ क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। और जब भी हम लोग विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम लेते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें M S dot operating system क्या रहता है, इंस्टॉल रहता है, जो कि सी एल आई पे काम करता है। सी एल आई का मतलब कमांड लाइन इंटरफेस पे काम करता है। बस अभी आप लोग इतना जा रहे हो एम एस डोस क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। आगे आने वाले वीडियो में हम लोग समझेंगे कि एम एस डोस क्या होता है और इसका कैसे यूज़ करना है। तो आप लोग समझ गए होंगे System Software जो सिस्टम को चलाने के लिए जरूरी होता है। अब हम लोग समझते हैं Application Software. Application Software क्या होता है, तो Application Software वह प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर होते हैं जो उपयोगकर्ता को विशेष कार्यों को पूरा करने में मदद करते हैं। ये सॉफ्टवेयर किसी विशेष उपयोग कर, उपयोगकर्ता जरूरत को पूरा करने के लिए डिजाइन किया गया जाता है। तो जैसे कि Application Software आपके वे सॉफ्टवेयर होते हैं जो यूज़र के कार्य को पूरा करने के लिए बनाया जाए। जैसे कि आप हम लोगों को कुछ शेयर करना है, कुछ फाइल्स वगैरह, तो आप लोग WhatsApp का यूज़ करते होगे। वीडियोज़ वगैरह देखना है तो कुछ अभी आप लोग यूट्यूब से वीडियो देख रहे होते हैं, हमारा यूट्यूब क्या है अभी Application Software है। तो जितना भी आप लोग मोबाइल की बात करें तो WhatsApp हो गया आपका, Instagram हो गया, यूट्यूब हो गया, सब क्या है Application Software है। और जो जैसे कंप्यूटर की बात करें तो कंप्यूटर में Application Software कौन सा, जितना भी आप देखते हो क्रोम ब्राउज़र आपका, word processing software, Microsoft Word हो गया, स्प्रेडशीट एक्सेल हो गया आपका, presentation software Microsoft PowerPoint, WordPad, Notepad, M S Paint, Adobe Photoshop, web browser, Chrome browser, Google Chrome, Firefox, ये सब क्या है Application software है, जो यूज़र के किसी खास कार्य को पूरा करने के लिए बनाया जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे Application Software क्या होता है। तो आप लोग समझ गए होंगे Hardware क्या होता है, software क्या होता है। कंप्यूटर को, कंप्यूटर जो यूज़र बैठा रहता है, यूज़र जो है कंप्यूटर को यूज़ करता है, Application Software को भी यूज़ करेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम को भी यूज़ करेगा, Hardware को भी यूज़ करेगा। तो आप लोग समझ गए एक दूसरे पे आपस में क्या रहते हैं, डिपेंड रहते हैं। अब हम लोग समझ लेते हैं तीसरा टाइप क्या होता है, एक Utility Software होता है। Utility Software का मतलब क्या होता है, किसी भी सॉफ्टवेयर को चलाने, चलाने या कंप्यूटर सिस्टम पर अलग प्रोग्राम पर काम करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम को कुछ सुचारू रूप से काम कराने की आवश्यकता होती है। अब जो हमारा कंप्यूटर होता है, विंडोज़ होता है, वो तो हमारा क्या हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया या, या System Software बोल सकते हैं। लेकिन उसी विंडोज़ को चलाने के लिए, सुचारू रूप से चलाने के लिए, काम करने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है, उसे ही क्या बोला जाता है, Utility Software बोला जाता है। मतलब कि अदर सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन और System Software से हट के थोड़ा सा अलग। जैसे हमारा कंप्यूटर में विंडोज़ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फाइल पड़ा हुआ है और हम लोग चाहते हैं उसी को कोई हैक ना कर सके हमारे कंप्यूटर को, उसमें कुछ वायरस ना आए, तो उसके लिए हम लोग कंप्यूटर में लगाया जाता है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। तो ये किस में आ जाएगा आपका, Utility Software में। मतलब किसी सिस्टम को अच्छा से सिक्योर रखने के लिए जिस सॉफ्टवेयर का हम लोग यूज़ करेंगे वो क्या कहलाएगा आपका, Utility Software. तो आप लोग समझ गए होंगे यूटिलिटी क्या होता है, किसी भी खास कार्य को निष्पादित करने के लिए जिस सॉफ्टवेयर का यूज़ करेंगे वो हमारा कहलाएगा Utility Software. जैसे कि एंटीवायरस सॉफ्टवेयर हो गया आपका, बैकअप, बैकअप सॉफ्टवेयर हो गया, कोई फाइल आपका डिलीट हो गया तो उसका बैकअप लेना है तो बैकअप सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाता है। डिस्क क्लीनअप सॉफ्टवेयर हो गया कई टाइप का, ड्राइवर सॉफ्टवेयर हो गया, कई फाइल कंप्रेशन टूल्स हो गया, डिस्क हो गया आपका, सिस्टम मॉनिटर्स हो गया आपका, टास्क मैनेजर हो गया आपका। तो ये सब क्या है, नेटवर्क यूटिलिटी हो गया आपका। तो ये सब क्या है, Utility Software का एग्जाम्पल है, जो कंप्यूटर की यूटिलिटीज़ को अंदर के सिस्टम को काम को सुचारू रूप से चलाने के लिए इसका यूज़ करते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे Utility Software क्या होता है। कंप्यूटर Hardware Software दो भागों में डिवाइड रहता है। Hardware हमारा इंटरनल एक्सटर्नल, और जो सॉफ्टवेयर होता है हमारा System Software, Application Software और एक Utility Software. तो हमने डिटेल में कवर किया है सभी के बारे में। अगर आपको कुछ समझ नहीं आता है तो इसी वीडियो में कमेंट करना है, आपको आंसर जरूर दिया जाएगा। और इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जाके इसको डाउनलोड कर सकते हो और अपना नोट्स बना सकते हो। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को सब्सक्राइब, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, इसी तरीके से इन्फॉर्मेशन वीडियो पाने, इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.